चलो दोस्तों, शुरू करते हैं महाठग। बहुत पुरानी कॉमिक्स मिले मेरे को, ये भी आपको अच्छी लगेगी। अच्छी लगे तो सब्सक्राइब लाइक ज़रूर करना। ठीक है दोस्तों, शुरू करते हैं फिर महाठग। किसी समय रामपुर गांव में शंकर नाम का एक निर्धन किसान रहा करता था। एक छोटे से खेत पर खेती बाड़ी करके वह बड़ी मुश्किल से अपना व अपनी पत्नी का पेट पाल रहा था। शंकर धन से निर्धन जरूर था, लेकिन बुद्धि के मामले में बहुत धन्यवान था। लेकिन कहते हैं किस्मत खराब हो तो उस जैसे गरीब की क्या किसी राजा की भी नहीं चलती। अतः कई बार शंकर और उसकी पत्नी को भूखे पेट ही सोना पड़ता था। एक रात जब दोनों इसी प्रकार भूखे पेट सोए हुए थे तो भूख के मारे पत्नी की नींद खुल गई। कल दिवाली है, लेकिन हमारे घर में न फूटी कौड़ी है और न अन्न का एक दाना ही। यदि हम घर में रोशनी नहीं करेंगे तो लक्ष्मी जी की पूजा नहीं की तो घर में कभी लक्ष्मी जी नहीं आएगी। आ क्या करूं? उसके बाद बेचारी को फिर नींद आ गई। अगले दिन सुबह, सुनिए जी, आज दिवाली है, लेकिन घर में कुछ भी नहीं। कुछ ऐसा कीजिए ना कि हम भी दिवाली मना सके, घर में रोशनी कर सके, लक्ष्मी जी को लड्डुओं का भोग लगा सके। सुनिए जी, चाहे भी तो आज मैं पूजन जरूर करूंगी। लक्ष्मी जी साल में एक बार ही किसी पर कृपा करती, हो सकता है इस बार हम पर ही मेहरबान हो जाए। यह तो ठीक है भगवान, लेकिन मैं पूजन की सामग्री और दिए व मिठाई आदि का प्रबंध कहाँ से करूं? कम से कम दस बीस रुपए तो इन सब वस्तुओं का जो जुगाड़ करने के लिए चाहिए। आप ऐसा करिए, एक बैल बेच दीजिए, दिवाली भी अच्छी तरह से मना लेंगे और कुछ दिनों के लिए भरपेट भोजन का भी प्रबंध हो जाएगा। कल की कल देखी जाएगी जी, फिलहाल आप आज की सोचिए। मुझे लक्ष्मी पूजन हर हालत में करना है, वरना मैं अपनी जान दे दूंगी। यह तुम क्या कर रहे हो भगवान, कहीं तुम्हारी तुम्हारी मति तो नहीं मारी गई। यदि बैल बेच दूंगा तो कल खेत में दूसरे बैल की जगह किसे जोतूंगा? हे भगवान, अब मैं क्या करूं? ठीक है भगवान, तुम जैसा चाहते हो वैसा ही करता हूँ। घर में नहीं दाने और अम्मा चली भुनाने। चल भाई रामू, आज तुझे ही बाजार में भुनाकर संतों के लिए लक्ष्मी पूजन का इंतजाम करना पड़ेगा, इसके अलावा कोई चारा नहीं। एक बात का ध्यान रखना जी, बैल पचहत्तर या सौ रुपये से कम में मत बेचना किसी भी हालत में। जानता हूँ भगवान, ध्यान रखूंगा। शंकर बैल को आंकता मंडी की ओर चल पड़ा। हे ईश्वर, ऐसी कोई राह दिखा कि बैल भी न बिके और लक्ष्मी पूजन भी हो जाए। चलते चलते रास्ते में उसे एक गडरिया मिला जो भेड़ बकरियां चरा रहा था। अरे भाई, यह बैल लेकर कहाँ जा रहे हो? बदकिस्मती से बैल बेचने पशु मंडी जा रहा हूँ। अरे तो भाई, तुम्हें मंडी जाने की क्या ज़रूरत है, तुम अपना बैल मुझे बेच दो, मुझे एक बैल की सख्त ज़रूरत है। बोलो कितने रुपए लोगे? सौ रुपये से एक फूटी कौड़ी भी कम नहीं लूँगा, बोलो मंजूर है? नहीं भाई, यह तो बहुत ज़्यादा कीमत है, मैं तो ज़्यादा से ज़्यादा पचास रुपये दे सकता हूँ, फिर मरियल से बैल की इससे ज़्यादा कीमत कोई दे नहीं सकता।
अब तुम अपनी भेड़ बकरियां चराओ, मैं बैल को मंडी में कीमत लगवा लूँगा। अरे अरे भाई, एक मिनट तो रुको, मेरी बात तो सुनो। मैंने कहा ना कि मैं अपना बैल सौ रुपये से एक फूटी कौड़ी भी कम में नहीं बेचूंगा, फिर तुम अपना और मेरा समय क्यों बर्बाद कर रहे हो? अरे भाई, मिर्च को चबा रहे हो, यदि हम आपस में दाम नहीं तर, तय कर पा रहे तो चलो किसी तीसरे व्यक्ति से करवा लेते हैं। वह बैल वह तुम्हारे बैल की जो भी कीमत बताएगा हम उसी पर सौदा कर लेंगे। बोलो, मंजूर है? मंजूर तो है भाई, लेकिन यहाँ आसपास तो क्या दूर दूर तक कोई तीसरा इंसान दिखाई नहीं दे रहा, फिर दाम किससे किससे तय कराएंगे? अरे प्यारे भाई, रास्ते में कोई ना कोई मिल ही जाएगा, उसी से दाम तय करवा लेंगे। लेकिन एक शर्त और है, वह यह कि व्यक्ति जो भी दाम बताए वह हम दोनों को मंजूर करना होगा। यदि तुमने मंजूर नहीं किया तो तुम्हारा बैल मुफ्त में ही मेरा हो जाएगा, और यदि मैंने मंजूर नहीं किया तो मेरी सारी भेड़ बकरियां तुम्हारी हो जाएंगी। तो अच्छी तरह सोच लो। यह व्यक्ति तो जरूरत से ज़्यादा ही चालाक बनने की कोशिश कर रहा है, कहीं कुछ दाल में काला तो नहीं। खैर, संदेह के आधार पर इस सौदे को हाथ से जाने नहीं देना चाहिए, आगे जो होगा देखा जाएगा। सोचने के बाद, ठीक है भाई, मुझे तुम्हारी शर्त भी मंजूर है, तो चलो आगे बढ़ते हैं, जो सर्वप्रथम व्यक्ति में दिखाई देगा उसी से दाम ठहरवा लेंगे। और दोनों अपने अपने पशुओं को हाँकते हुए आगे बढ़ चले। फंस गया शिकार, अब कोड़े के भाग भाव इसका बैल हमें मिल जाएगा। काफ़ी देर चलते रहने के पश्चात उन्हें एक घर दिखाई दिया। देखो भाई, अभी तक हमें कोई व्यक्ति मिला, क्यों ना उस मकान में चलकर उसके स्वामी से अपना मामला तय करा ले। मुझे कोई आपत्ति नहीं है, वैसे भी मुझे प्यास लगी है, वहाँ पानी भी पी लूँगा, तो चलो। दोनों उस मकान के निकट पहुंचे। द्वार खटखटाने पर एक बूढ़े ने द्वार खोला। कौन हो भाई तुम और लोग क्या चाहते हो? बाबा, हम लोग राहगीर हो और आपसे एक मामला तय करवाना चाहते हैं, लेकिन पहले हमें पानी पिलवा दीजिए, हमें बड़े ज़ोर से प्यास लगी है। हाँ हाँ ज़रूर, तुम लोग यहीं रुको, मैं अभी पानी लेकर आता हूँ। बूढ़े के भीतर जाने के बाद, अरे भाई तुम्हें तुम्हें शर्त का तो ध्यान है ना, यदि मंजूर नहीं है तो अब भी तोड़ सकते हो। मुझे सब ध्यान है भाई, और शर्त तोड़ने का कोई इरादा भी नहीं है। मान गए भाई, वास्तव में तुम इरादे के पक्के हो। शीघ्र ही बूढ़ा पानी लेकर आया। लो बच्चों, गुड़ खा लो और जी भर पानी पियो। वाह, आपका बहुत बहुत धन्यवाद बाबा। गुड़ खाने के पश्चात उन्होंने डटकर पानी पिया। हाँ बच्चों, अब बताओ तुम्हारा मसला क्या और मुझसे कैसा फैसला कराना चाहते हो? मामला कोई ज़्यादा पेचीदा नहीं है बाबा, बस आपको उस बैल की ठीक ठाक कीमत आंकनी है। गडेरिए ने आप आपसी शर्त की पूरी बात बूढ़े को बता दी। बूढ़े ने बैल की ओर देखा, फिर मन ही मन कोई विचार करने के बाद बोला, भाई मेरे विचार से तो इस बैल की कीमत दस रुपये है, बाकी तुम जानो। क्या?
लेकिन बाबा, भाई मैंने तो अपना फैसला दे दिया, अब तुम मानो या नहीं मानो या तुम्हारी मर्जी। इसके बाद बूढ़े ने घर के भीतर घुसकर कपाट बंद कर लिया। सुनो भाई, बाबा ने तो अपना फैसला सुना दिया, अब या तो शर्त के मुताबिक मुफ्त में मुझे अपना बैल दो या दस रुपये लेकर। तुम दस रुपये ही दो भाई, भागते भूत के लंगोटी ही भली। और गडरियों के दस रुपये में ही बैल बेचकर शंकर को अपने घर का रास्ता नापना पड़ा। मेरा संदेह ठीक निकला, कम खुद दोनों ही ठग थे और एक दूसरे से मिले हुए थे। शायद वह बूढ़ा उसका बाप था। दोनों बाप बेटे मिलकर इसी तरह से हर आने जाने वालों को ठगते होंगे। खैर, मैं भी देखूंगा इन्हें। घर पहुंचकर जब शंकर ने अपनी पत्नी को सारी बात बताई तो आग बबूला उठी। अजी कराए न नास, मैं कहती हूँ क्या आपकी खोपड़ी उस समय घास चरने गई हुई थी? भला क्या जरूरत थी आपको इस ढंग से ऐसी शर्त तय करने की? मेरी तो किस्मत ही फूट गई, बैल भी गया और हाथ में पैसा भी नहीं आया। घबराती क्यों भगवान, धैर्य रखो, लो यह दस रुपये संभालो और किसी तरह दिवाली मनाओ। कल देखता हूँ मैं ठगों को कैसा सबक सिखाता हूँ। अजी आप क्या सबक सिखाएंगे, आप में न अक्ल और न चतुराई। उन्हें सबक सिखाने के चक्कर में या तो अपना दिवाला निकलवा लेंगे या अपनी जान से हाथ धो बैठेंगे। आप आगे से उनकी शक्ल देखने का भी विचार दिल में मत लाना। सुनो, भगवान ईश्वर ने मुझे धन्य देकर निर्धन जरूर बना है, लेकिन अकल और ताकत में किसी बादशाह से कम नहीं हूँ। मैं अपनी ताकत और अकल को कभी गलत ताकत और अकल का कभी गलत प्रयोग नहीं करना चाहता था, लेकिन इन ठगों ने मुझे ठग कर मेरी शराफत को चुनौती दी है। अब तुम देखना मैं घन चक्रों को कैसे रफू चक्कर करता हूँ। उनके साथ कैस जैसे को तैसा होने में मुझे कोई दुख नहीं होगा। अब जाओ तुम लक्ष्मी पूजन और दिवाली मनाने की तैयारी करो। बुझे मन से शंकर की पत्नी ने लक्ष्मी पूजन किया और दिवाली मनाई। तुम्हारी यह पूजा व्यर्थ नहीं जाएगी संतो, इस साल लक्ष्मी जरूर हमारे घर में आएगी, चाहे उसे उल्टे पैरों क्यों ना हमारे घर आना पड़े। अगले दिन दोपहर का भोजन करने के पश्चात शंकर ने एक जवान स्त्री का रूप धारण किया और अच्छा भगवान, मैं चल रहा हूँ, हो सकता है मुझे लेटने में देर हो जाए, तुम चिंता नहीं करना। ये जी न जाने मेरा दिल क्यों तेजी से धड़क रहा है, यदि तुम्हें कुछ हो गया तो आखिर वे ठग हैं। यदि वे ठग है तो मैं मार ठग हूँ, तुम जरा भी चिंता ना करो, बस आराम से घर में बैठ कर मेरी खोपड़ी के चमत्कार को देखने की प्रतीक्षा करो। अच्छा मैं चलता हूँ। हे ईश्वर, मेरे सुहाग की रक्षा करना। वह गडरिया वास्तव में एक ठग था और उस समय भी उसी स्थान पर किसी शिकार को फांसने के लिए भेड़ बकरियां चरा रहा था। उस पर दृष्टि पड़ते ही शंकर ने स्त्रियों के स्वर में जोर जोर से रोना शुरू किया। बूहू हाय बूहू।
बूहू, हाँ यह स्त्री कौन हो सकती है? कपड़े तो इसने अच्छे पहन रखे और किसी भले आदमी की वो लगती है, लेकिन यह रो क्यों रही है पता लगाना चाहिए, हो सकता है इससे भी कुछ कमाई हो जाए। तुम कौन हो जी और रोती हुई कहाँ जा रही हो? मुझे पता, हो सकता है मैं तुम्हारे किसी काम में आ सकूं। बूहू, मेरा नाम माया है, मुझे मेरे पति ने घर से निकाल दिया, इसलिए मैं नदी में डूब मरने के लिए जा रही हूँ। बूहू। क्या कहा, डूब मरने जा रही हो? नहीं तो और क्या करूँ, अब कौन मुझे अपने घर पनाह देगा, कौन मुझे भोजन पानी देगा, मेरा इस दुनिया में कोई और है भी तो नहीं। छी, ऐसी बात नहीं करते, डूबे तुम्हारे दुश्मन, अभी तो मैं जिंदा हूँ, भला अपनी आंखों के सामने तुम जैसी सुंदरी को कैसे मरने दे सकता हूँ। सुनो सुंदरी, क्या तुम मुझसे विवाह करके मेरे घर रहना पसंद करोगे? क्या सच कह रहे हो आप? मुझसे सचमुच विवाह करेंगे? मुझ निगोड़ी को अपने चरणों में रहने की जगह देंगे? बिल्कुल सुंदरी, विश्वास करो। हाँ तब तो मैं धन्य हो जाऊंगी जी। कहाँ आपका घर, मुझे जल्दी से अपने घर ले चलिए। क्यों नहीं, क्यों नहीं, आओ मेरे साथ। गडरिया स्त्री रूपी शंकर को और भेड़ बकरियों को लेकर खुशी खुशी अपने घर की ओर चल दिया। बहुत दिनों से मैं अपना घर बसाने की सोच रहा था, चलो आज ईश्वर ने मेरी सुन ली, रास्ते में सुंदर बीवी दे दी। अपने घर पहुंचकर गडरिये गडरिये ने दरवाज़ा खड़खड़ा तो उसी बूढ़े ने दरवाज़ा खोला। अरे कंटू, तू इतनी जल्दी आ गया और तेरे साथ औरत कौन है? इसका नाम माया है बापू, इसके पति ने इसे घर से निकाल दिया, यह नदी में डूब कर मरने जा रही थी, मैं समझा बुझा कर घर ले आया। ही ही अच्छा किया तुमने, बहुत अच्छा किया कंटू, इसे भीतर ले आ बेटा। हूँ तो यह बुढ़ा इसका बाप ही निकला। आज जीवन में पहली बार तूने नेक काम किया रे कंटू, वाह। ही आज से यही घर का सारा काम काज संभाले, अपने सुंदर हाथों से बनाकर हमें ताजी ताजी रोटियां खिलाएगी। मैं तो तंग आ गया था इस रोज रोज के चौका बर्तन से। क्यों सुंदरी, करोगी ना मेरी सेवा? जी जरूर करूंगी बापू, यह तुम्हारी भी सेवा करेगी और मेरे भी, क्योंकि मैंने इससे शादी करने का फैसला कर लिया। क्या कहा, तू इससे शादी करेगा? और नहीं तो क्या तुम करोगे बापू? सुनो बेटा, तू अभी जवान है, तुझे बहुत सी लड़कियां मिल जाएगी, लेकिन मेरा क्या भरोसा कब जल बसूं, इसलिए इसे मुझे दे दे मेरे अच्छे बेटे, मैं इससे शादी करके इसे तुम्हारी माँ का दर्जा दूंगा। यह तुम क्या कर रहे हो बापू? मैं ठीक ही कह रहा हूँ बेटे। जब बूढ़े ठग ने अपने बेटे से पर खूब जोर डाला। अच्छा बापू, तुम ही कर लो इससे शादी, मैं कोई दूसरी ढूंढ लूँगा, लेकिन तुम मुझे भरपेट भोजन परोसो ताकि मैं कुछ देर आराम करके किसी शिकार को फांसने निकल सकूं, वरना आज खाली हाथ ही लौटना पड़ेगा। अच्छा अच्छा, तू बैठ, मैं अभी खाना लगवाता हूँ। सुंदरी रसोई घर में खाना तैयार रखा, तुम जरा जाकर मुझे और अपने बेटे को परोस दो। जी अभी लाती हूँ, यह तो मेरे लिए बड़े सौभाग्य की बात है। सिगरी, और लो बेटा। बस और नहीं मेरी अच्छी माँ, तुम्हारे आने की खुशी में आज बहुत खा लिया।
भोजन करने के पश्चात कंटू ने कुछ देर विश्राम किया और फिर, अच्छा बापू मैं जाता हूँ, रात देर से आऊँगा, इसलिए तुम सावधान रहना। ही ही तू जरा भी चिंता न कर बेटा, जरूर तुझे कोई अच्छा शिकार मिलेगा। कंटू के जाने के पश्चात ही ही कंटू चला गया, अब हम दोनों अकेले हैं। अब पहले मैं घर की एक एक चीज तुझे दिखा दूँ, फिर हम आराम करेंगे। तू भी क्या याद रखेगी, इस बार तेरा पाला किसी रईस से नहीं बल्कि एक छोटे मोटे राजा से पड़ा है। आ शर्माती क्यों है? बूढ़े को बुढ़ापे में स्त्री मिलने की इतनी खुशी हुई कि घर की एक एक वस्तु के साथ आईना छिपा धन भी उसे दिख छिपाया और धन भी उसे दिखाने लगा। देख बागवान, यह तुझे घास आदि दिखाई दे रही है ना, दरअसल इसके नीचे एक गड्ढा जिसमें सोने के सिक्कों से भरा एक मटका रखा है। आप सच कह रहे हैं जी, क्या आप इतने धनी हैं? अरे नहीं तो क्या, तू क्या समझ रहे कि तेरा पल्ला एक भिखारी बूढ़े से बन गया है? आ तुझे और धन दिखाता हूँ। मुझे तो विश्वास ही नहीं होता जी, खैर चलिए। फिर बूढ़ा उसे एक दूसरे कमरे में ले गया। देख, इस गोबर के ढेर के नीचे भी एक मटका दबा है जिसमें हीरे जवाहरात भरे हैं। आज सुनिए जी, मैंने कभी हीरे जवाहरात नहीं देखे, जरा दिखाइए ना जी। ही ही ठहर अभी दिखाता हूँ। बूढ़े ने गोबर का ढेर हटाया। हे भगवान, यह मटका तो सचमुच हीरे जवाहरातों से भरा है। वास्तव में आप किसी राजा से कम नहीं और मैं किसी रानी से। ही ही अरे भगवान, अभी तो मेरे पास ऐसे कई मटके, ठहर तुझे भी वह भी दिखाता हूँ। बूढ़ा स्त्री पर प्रभाव जमाने की गर्ज से काफी देर तक अपनी सारी धन संपत्ति उसे दिखाता रहा। यह लाखों रुपए के हीरे, आओ अब तुम्हें। बस बस अब मुझे और कुछ नहीं देखना। आज इतनी सारी धन संपत्ति को देखकर तो मेरा सर चकराने लगा है। आइए अब चलकर आराम करते हैं। तो चलो आराम ही करें, बाकी की चीज़ें तुम्हें बाद में दिखा दूंगा। ही ही भगवान, जरा घूंघट उठाकर हमें अपना सुंदर सलोना चेहरा तो दिखाओ। हम न जाने कब से तुम्हारे दीदार को तरस रहे हैं। हटिए जी, यह मैं मुँह आपको शादी के बाद ही दिखाऊंगी। क्या भरोसा कि आप मेरा चेहरा देखकर शादी का विचार ही बदल दे और मैं फिर रास्ते पर पहुंच जाऊं। ही ही ठीक है ठीक है, मैं कल ही पंडित जी से मिलकर शादी की तारीख निकलवाता हूँ। वैसे तुम्हारे हाथ पैरों को देखकर मुझे विश्वास है कि तुम्हारा मुखड़ा चांद से सुंदर नहीं, कम सुंदर नहीं होगा। यह झूठी तारीफें छोड़िए जी और लेट जाइए, आप थक गए होंगे, मैं आपके पैर दबा देती हूँ। यह बूढ़ा खुसट अब भी शादी करने के सपने देख रहा है, लेकिन जब असलियत का पता चलेगा तो माथा पीट लेगा। लोगों को ठग ठग इसने जो माल जमा कर रखा है, अब वह सब मेरे काम आएगा। जल्दी बूढ़े के खर्राटे गूंजने लगे। सो गया, मुझे अपना काम करके निकल चलना चाहिए। शाम भी गिरा, इसलिए छिप कर घर पहुंचने में मुझे कोई सुविधा नहीं होगी। लेकिन खर लेकिन इतना सारा धन मैं ले कैसे जाऊंगा? इतना सारा धन ले जाने के लिए तो किसी घोड़ा गाड़ी की जरूरत पड़ेगी, जबकि घोड़ा तो इनके पास है लेकिन गाड़ी नहीं है। कुछ देर देर सोचने विचारने के पश्चात शंकर जनाना वेश उतार कर उस जगह पहुंचा जहाँ घास के नीचे सोने के सिक्कों से भरा मटका दबा था। आज सोने के सिक्कों से भरा मटका ही ले जाता हूँ, बाकी का धन कल ले जाने का उपाय करूँगा शीघ्र ही। वह बिल्कुल ठसाठस भरा है सोने के सिक्कों से। वैसे तो मात्र इतने धन से हमारी पूरी ज़िंदगी आराम से कट सकती है, लेकिन मैं इन धूर्त ठगों को पूरी तरह से बर्बाद करके रहूँगा। उसके बाद मटके का मुंह कपड़े से बांधकर घर के आंगन में बंधे घोड़े के पास पहुंचा और घोड़े पर सवार अपने घर की ओर चल दिया। घर पहुंचकर कौन है? अरे भगवान, यह मैं हूं तुम्हारा पति, जल्दी से दरवाज़ा खोलो। आप इतनी जल्दी कैसे आ गए जी, और वह मेरे कपड़े कहाँ छोड़ आए? अरे घोड़ा और मटका कहाँ से ले आए? मटका शायद वजनी भी मालूम देता है। अरे भगवान, कपड़ों को गोली मारो, जो कुछ मैं लाऊं से देखकर तू खुशी से नाच उठेगी। भीतर चल, फिर दिखाता हूँ। खड़ी खड़ी देख क्या रही हो भगवान, जल्दी से, से दरवाज़ा बंद कर दो, वरना यदि किसी की नज़र पड़ गई तो सबकी एक किराए पर पानी फिर जाएगा। ओ हाँ। पत्नी ने झटपट दरवाज़ा बंद किया और शंकर के पास पहुंच गई। तब तक शंकर मटके पर से कपड़ा हटा चुका था। हे भगवान, सोने के इतने सारे सिक्के! अरे यह तो कुछ भी नहीं है, कुछ दिनों से मैं देखना मैं क्या क्या लाता हूँ। बस समझ ले तेरी लक्ष्मी पूजा सफल हो गई और लक्ष्मी जी ने तेरी सुन ली। बस अब कुछ ही दिनों में सज धज कर हमारे घर आएगी। लेकिन इतना सारा धन तुम्हारे साथ कहाँ से और कैसे लगा? उन्हीं ठगों ठगों के घर से जिन्होंने मुझसे मेरा बैल दस रुपये में ठगा था। फिर शंकर ने अपनी बीवी को सारी बात बता दी। अजी सचमुच आप तो दिमाग के बहुत तेज निकले, लेकिन यदि उन्हें आपके बारे में मालूम हो गया तो? अरे भगवान, उनके तो बाप को भी सपने में भी इस बात का गुमान नहीं होगा कि यह काम मैंने किया है। ऐसा कर तो इस मटके को किसी सुरक्षित स्थान पर छिपा दे। अजी अब छिपा कर क्या करेंगे, कल से इसे दिल खोल कर खर्च करेंगे, कपड़े बनवाएंगे और जरूरत की अन्य सारी चीज़ें खरीदेंगे। और बस बस भगवान, ऐसी मूर्खता भरे विचार भूल, भूल कर भी अपने दिल में मत लाना, वरना उन ठगों को हम तक पहुंचते देर नहीं लगेगी। वे इसी बात को लेकर तो हमारी तलाश करेंगे कि घर ले जाने वाला ज़रूर फिजूल खर्ची करेगा। तू इसे तुरंत छिपा दे, तब तक मैं घोड़े को कहीं दूर चला चलता करके आता हूँ। कहकर शंकर घर से बाहर निकला और पुनः घोड़े पर सवार हो गांव से बाहर की ओर चल पड़ा। गांव से बाहर पहुंचकर, हाँ हाँ अब ठीक है, लाख तलाशने के बाद भी उन्हें यह वह औरत मिलेगी और न घोड़ा। इसके बाद वह निश्चिंत अपने घर की ओर चल दिया।
उधर संयोग से बूढ़े की आँख काफ़ी देर बाद खुली। हाँ रात हो गई, उस औरत ने मुझे जगा तक नहीं, कहाँ गई वह? यही शायद नहा धो रही होगी, बड़ी भक्ति लगती है, चलो अच्छा ही है। दूसरे कमरे में पूछकर, अरे भगवान कहाँ हो तुम? जरा जल्दी से आकर अपना सलोना मुखड़ा तो दिखाओ, तुम्हें देखे बिना हमसे रहा नहीं जा रहा। अरे कहीं से कोई आवाज़ नहीं, कहाँ जा सकती है वो? तभी, अरे वह औरतों के कपड़े कैसे पड़े हैं? अरे यह तो उसी औरत के कपड़े हैं, लेकिन वह कपड़े उतार कर, हे भगवान, कहीं वह स्त्री के वश में कोई पुरुष तो नहीं था। और एक भयानक विचार में आते बूढ़ा पागलों की तरह अपनी छुपाई सारी धन संपत्ति का निरीक्षण करने लगा। यहाँ तो सब ठीक है, हीरे भी सही सलामत हैं। लेकिन अंत में जब वह उस स्थान पर पहुँचा जहाँ उसने सोने के सिक्कों से भरा मटका रखा था। हाय मैं लुट गया, बर्बाद हो गया, जरूर कोई ठग रहा होगा जो स्त्री के वेश में मुझे मूर्ख बना गया। हाय मुझ जैसे तजुर्बेकार ठग को भी चूना लगा गया। हाय मेरी अक्ल पर उस समय पत्थर पर कैसे पड़ गए, मैं उसके सिलत से धोखा कैसे खा गया। तभी बापू दरवाज़ा खोलो, माँ बापू दरवाज़ा खोलो, वो कंटू आ गया, मैं उसे क्या जवाब दूँगा, जरूर मेरी खुल्ली उड़ाएगा। बूढ़े ने दरवाज़ा खोला, अपना सिर पीटते चीखने चिल्लाने लगा, हाय कंटू, हम लूट गए, बर्बाद हो गए। अरे अरे बापू, आखिर कुछ बताओ भी या सपना सरी पीटते रहोगे? अरे बेटा, वह स्त्री नहीं कोई, वह स्त्री कोई स्त्री नहीं थी, बल्कि स्त्री के वेश में कोई ठग था जो सोने के सिक्कों से भरा हमारा मटका ले गया। बूहू क्या? कंटू अपने बाप के साथ तुरंत उस स्थान पर पहुँच गया। देख लो बेटा, गड्ढा खुदा हुआ और मटका गायब है, कमबख्त मुझे भी उल्लू बना गया वो। बापू बाकी का माल तो ठीक ठाक है ना? हाँ बेटा, बाकी का माल सब ठीक ठाक है, लेकिन वह मटका। अब उस मटके को भूल जाओ बापू, सारी गलती तुम्हारी है। मैंने तुमसे कितनी बार समझा, किसी को भी किसी भी हालत में हमारे गुप्त धन के बारे में न बताना, न दिखाना, लेकिन तुम नहीं माने। फिर अब रोने धोने से क्या फायदा? बेटा, उस ठग ने मुझे मूर्ख तो ज़रूर बना दिया, लेकिन मुझसे किसी भी हालत में ज़्यादा अक्ल नहीं रखता होगा। मैं उसे जल्दी खोज निकालूँगा। वह कैसे? सुनो बेटा, वह जो कोई भी मुफ्त के माल को उल्टा सीधा खर्च करेगा, दावतें उड़ाएगा, मकान आदि बनवाएगा, बस हम उसकी इसी फजूल खर्ची से उसे पहचान लेंगे। बस तुम कल से आसपास के गाँव वालों पर नज़र रखनी शुरू कर दो। तुम्हें जो भी फिजूल खर्ची खर्चा करता दिखाई दे, समझ लेना उसी ने हमारा माल उड़ा है। बस फिर मैं उससे निपट लूँगा।
ठीक है बापू, यह भी करके देख लेता हूँ। वैसे मुझे उम्मीद नहीं है कि अभी वह इतना मूर्ख होगा और आसानी से हमारे हाथ लग जाएगा। इस तरीके से हाथ नहीं लगेगा दूसरी तरीके से लगेगा बेटा। लालच बड़ी बुरी चीज़ होती है। उस ठग को हमारे सारे धन के बारे में पता चल चुका है, इसलिए बाकी के धन को हथियाने के लिए फिर यहाँ आएगा और तब उसकी गर्दन मेरे हाथों में होगी। और हाँ, हमारा घोड़ा भी गायब है, ज़रूर वह उसे लेकर गया होगा। घोड़े के द्वारा भी हम उसे पहचान सकते हैं। अपने बाप की बात सुनकर कंटू ने फिर कुछ न कहा और चुपचाप खा पी कर बिस्तर पर लेट गया और खर्राटे भरने लगा। सुबह होते ही अपने बापू के कई कहे अनुसार वह आसपास के गांव वालों पर लोगों पर नजर रखने के लिए घर से निकल पड़ा। यदि एक बार मुझे उस ठग का पता चल जाए तो मैं उसी समय उसकी गर्दन मरोड़ कर रख दूंगा। कंटू लगातार कई दिनों तक आसपास के गांव में चक्कर काटता रहा, लेकिन उस ठग की उसे हवा तक नहीं मिली। मिलती भी कैसे, शंकर तो पहले सतर्क हो चुका था। उसने खर्चा करने के बजाय सारा धन छिपा कर रख दिया था। अब यह बात दूसरी बात थी कि दूसरा हाथ साफ करने के चक्कर में शंकर उनके घर के आसपास इसी दौरान किसी उचित मौके की तलाश में जरूर मंडराता रहता था। कमबख्त बूढ़ा जरूरत से ज़्यादा सावधान हो गया। कंटू के बाहर निकलते घर के सारे खिड़की दरवाजे बंद कर देता है। खैर, बकरे की माँ कब तक खैर मनाएगी। और आखिर एक रात, बापू उस कमबख्त ठग का तो इतने दिनों से कोई पता न चला और न ही वह दोबारा आया। मेरे विचार से अब हमें उसे भूल कर अपने धंधे में लग जाना चाहिए। ईश्वर ने चाहा तो उतना धन हम जल्दी दोबारा इकट्ठा कर लेंगे। ठीक है बेटा, अब तो सब्र ही करना होगा, लेकिन यदि वह ठग का बच्चा दोबारा यहाँ आया तो मेरे हाथों जिंदा नहीं बचेगा। बापू, मैं एक काम काम से बाहर जा रहा हूँ, सुबह तक लौटूंगा। और हाँ बापू, मेरे पीछे शायद कल्लू आए, उसे जितने पैसों की ज़रूरत हो तुम दे देना। ठीक है, मैं सारे दरवाजे खिड़कियां बंद कर लेता हूँ। वाह, बन गया काम। जैसे ही कंटू घर से बाहर निकला, बूढ़े ने सारी खिड़कियां और दरवाजे बंद कर दिए। शंकर के घुसने के लिए तुमने सारे दरवाजे और खिड़कियां बंद कर दिए बूढ़े, लेकिन आने वाले कल्लू के लिए तुम्हें एक दरवाज़ा ज़रूर खोलना पड़ेगा। कुछ देर बाद ही शंकर वही खड़ा रहा। फिर डाकुओं का वेश बनाकर द्वार पर पहुंच गया। खटखट, चाचा ओ चाचा, दरवाज़ा खोलो, कौन है? मैं हूँ कल्लू, कंटू ने मेरे बारे में आपसे कुछ कहा होगा। और जैसे, हाँ हाँ ठहरो अभी खोलता हूँ। जैसे बूढ़े ने दरवाज़ा खोला, हाय मैं मर गया। अरे बूढ़े सुन, मेरा नाम डाकू लाखन है, कोई पूछे तो बता देना। उफ हाय मरा, बचा रे मुझे, कोई डाकू से बचाओ। लेकिन इस वीराने में भला ठग की मदद कौन करने आता। शंकर ने उसे पीट पीट बेहोश कर दिया।
अब जल्दी से गोबर के नीचे से हीरे जवाहरातों से भरा मटका निकाल कर यहाँ से खिसक लेना चाहिए। शंकर ने गोबर के ढेर से झटपट मटका निकाला और उसमें भरे सारे हीरे जवाहरात एक कपड़े में पलट लिए। फिर कपड़े की पोटली कंधे पर लाद कर अपने घर की ओर चल दिया। घर पहुंचकर, और इतने ढेर सारे हीरे जवाहरात, अब तो हमारे घर में किसी वस्तु की कोई कमी नहीं होगी। ज़्यादा खुश मत हो भगवान, जल्दी से इसकी भी गठरी बाँध और कहीं छुपा दे। यह हार तो कम से कम मुझे पहन लेने दीजिए न जी। बिल्कुल नहीं, जब तक वे ठग यह गाँव छोड़कर कहीं दूर नहीं चले जाते, इनमें से एक भी चीज़ का प्रयोग करना खतरे से खाली नहीं होगा। ये जी, आखिर वे ठग अब यहाँ से जाएँगे और कब कब हम इस धन का प्रयोग करेंगे? बस कल सुबह मुझे एक बात और उनके घर हाथ साफ करके जाना जाना होगा, उसके बाद मुझे विश्वास वे काफ़ी दूर चले जाएँगे। अजी अब आपको अपनी जान खतरे में डालने की क्या ज़रूरत है? इतना सारा धन तो हमारे सात पुश्तों के लिए भी काफ़ी है। यह बात तुम नहीं समझ सकोगे भगवान, उन्हें यहाँ से भगाने के लिए उन्हें एक चोट और पहुँचाने की ज़रूरत है। अच्छा अब छोड़ो इन बातों को और जल्दी से इस पोटली को कहीं छिपा दो और मुझे खाना दो, बड़े जोर की भूख लगी है। पोटली को छिपाने के पश्चात दोनों ने पेट भर खाना खाया, फिर आराम से पड़कर सो गए। पर अगले दिन सुबह जब कंटू घर वापस लौटा, हाय दरवाज़ा कैसे खुला पड़ा और बापू कहाँ गए? वो बापू को कितनी बार समझा कि लापरवाही न बरता करे, लेकिन लगता उनके अकल पर वास्तव में पत्थर पड़ गए। अभी खबर लेता हूँ उनकी। लेकिन बापू के कमरे पहुँचते कंटू के होश उड़ गए। हे भगवान, बापू बापू क्या हुआ बापू, तुम्हारी हालत की शैतान ने किया बापू? अरे यह तो बेहोश है, अब मैं क्या करूं? जल्दी से किसी वैद्य हकीम को बुला कर लाना चाहिए, वरना बापू के प्राणों को खतरा हो सकता है। कंटू किसी वैद्य हकीम को बुलाने के गांव के पास जा रहे थे कि मार्ग में दवा दारू करा लो, मरीज का इलाज करा लो, जख्मों पर दवा लगवा लो, हर मर्ज का शर्तिया इलाज। ईश्वर का शुक्र है कि हकीम रास्ते में मिल गया और समय बच गया। वास्तव में वह हकीम और कोई नहीं शंकर ही था। उसने हकीम का रूप यह सोचकर धारण किया था कि कंटू अपने बाप का इलाज कराने के लिए किसी वैद्य की तलाश में जरूर निकलेगा। हकीम जी, मेरे बापू घर में घायल पड़े हैं, किसी चोर लुटेरे ने बुरी तरह मारा, क्या आप उनका इलाज कराने करने की कृपा करेंगे और आप मैं आपको मुंह मांगा पैसा दूंगा। घर पहुंचने पर यह देखे कम जी, डाकू लुटेरे मेरे बापू का क्या हाल करके छोड़ गए। वह तो देख ही रहा बच्चा, अब तुम जल्दी से गर्म पानी ले आओ, तब तक मैंने बिस्तर पर लिटाता हूँ। ठीक है, अभी लाया। शीघ्र ही कंटू ने एक भिगोने में पानी गर्म करके ले आया और बड़ी बेरहमी से मारा कमबख्तों ने, खैर बच जाएंगे, लेकिन बच्चा अब तुम इनकी चिंता छोड़ो और अपने घर की सुध लो। देखो डाकुओं ने तुम्हारे घर में क्या लूटपाट किया और क्या क्या सामान ले गए। आप ठीक कहते हैं हकीम जी, मैं अभी जांच कर आता हूँ।
कंटू ने जब सारे गुप्त धन की जांच की तो हीरे जवाहरातों से भरा मटका गोबर के ढेर से नदारद पाया। उफ, यह भी उसी ठग का काम मालूम पड़ता है जिसने कुछ दिन पहले सोने के सिक्कों से भरा मटका उड़ाया था, वरना और किसी को भला क्या मालूम कि लाखों का माल इस गोबर के नीचे छिपा है। कंटू जब वापस लौटा तो हकीम के रूप में शंकर बूढ़े ठग को मरहम पट्टी कर उसे होश में ला चुका था। बेटे कंटू, बापू। अच्छा बच्चा, मुझे मेरी फीस दो ताकि मैं चलूँ। हाँ, रात को आकर एक बार मैंने फिर देख जाऊंगा। ठीक है हकीम जी, आपकी बड़ी मेहरबानी। हकीम यानी शंकर को मुंह मांगी फीस देकर विदा करने के बाद, तुम्हारी यह हालत किसने की बापू? मेरे जाने के बाद कौन आया था यहाँ? तेरे दोस्त कल्लू के रूप में कोई डाकू आया था। फिर बूढ़े ने सारी बात अपने बेटे को बता दी। बापू, मुझे पूरा विश्वास होगा कि डाकू लाखन और कोई नहीं बल्कि वही ठग है जिसने कुछ दिन पहले औरत के रूप में तुम्हें मूर्ख बनाया था। और इस बार वह क्या ले गया? हीरे जवाहर से भरा मटका। हाय, बूढ़ा पुनः बेहोश हो गया। बापू बापू, होश में आ बापू। कंटू ने अपने बाप को होश में लाने की बहुत कोशिश की लेकिन सफल नहीं हो सका। अब यदि गांव से किसी वैद्य या हकीम को बुलाने जाता हूं तो वापस लौटे लेते रात हो जाएगी। अच्छा यही होगा किसी हकीम किसी उसी हकीम के आने का इंतजार करूँ, रात को आने के लिए कहकर गया है। तभी कंटू का कुछ ध्यान आया। रात को तो मुझे योगी के साथ मिलकर मोटी आसामी को लूटना है। मैंने उसे समय भी दे दिया, फिर बापू के पास कौन ठहरेगा? उफ, अब या तो बापू को अकेले छोड़ना पड़ेगा या फिर किसी तरह हकीम को इसके पास ठहराने के लिए राजी करना पड़ेगा। यही करूंगा, वरना मोटा धन हाथ से निकल जाएगा। रात होते हकीम के वेश में शंकर फिर वहां पहुंच गया। आप बहुत अच्छे मौके पर आए हकीम जी, आपके आते ही बापू फिर बेहोश हो गए और अब तक होश में नहीं आए। कोई बात नहीं बच्चा, अब हम इन्हें होश में लाए देते हैं। और वास्तव में शंकर ने अपने उपचार से बूढ़े को शीघ्र ही होश में ले आया। आ, मैं कहाँ हूँ? लो बच्चा, मरीज होश में आ गया, मेरे लिए और क्या सेवा है? मैं आपका एहसान जिंदगी भर नहीं भूलूंगा हकीम जी, बस एक उपकार मुझ पर और कर दीजिए। हाँ हाँ जरूर बोलो बच्चा। मुझे किसी बहुत ही ज़रूरी काम से बाहर जाना है। यदि आप रात भर मेरे बापू के पास बैठ जाए और उनकी देखभाल करें तो मैं आपको मुंह मांगी रकम दूंगा। यदि ऐसी बात हो तो तुम निश्चिंत होकर अपने काम पर जाओ बच्चा, हम तुम्हारे बापू को संभाल लेंगे। आपका बहुत बहुत धन्यवाद हकीम जी। अच्छा मैं चलता हूँ। अच्छा बापू। बेटा जल्दी वापस आना, न जाने मुझे क्यों डर लग रहा है। कंटू के घर के जाने कुछ देर बाद ही, हाँ हाँ बूढ़े, मैं कोई हकीम नहीं, वही औरत और डाकू लाखन सिंह हूँ जिसने तुझे दो बार लूटा। वो नहीं। फिर शंकर ने बूढ़े की अच्छी खासी पिटाई करनी शुरू कर दिया। हाँ वो मुझे मत मारो। पिटाई करने के बाद शंकर ने उसे पलंग से बांध दिया। सुन बूढ़े, इस बार मैं तेरे हीरो की पोटली ले जा रहा हूँ, अगली बार आऊँगा तो तेरा बाकी का धन भी ले जाऊंगा। तू ठग है तो मैं मार ठग हूँ।
उसके बाद शंकर ने उस कमरे में जाकर हीरो की पोटली समेटी जहाँ बूढ़े ने उसे दिखाई वह दिखाई थी वह जगह। फिर एक बार और बूढ़े को घुड़की देने के बाद वह अपने घर की ओर चल दिया। अगले दिन जब कंटू वापस लौटा, अरे बापू, तुम्हारी हालत किसने कर दी? वह हकीम कहाँ गया? बेटा, यह हालत उसी हकीम ने की है। बेटा, वास्तव में कोई भी हकीम वकीम नहीं है, बल्कि वही ठग था जो दो बार हमें लूट चुका है और इस बार वह हीरो की पोटली ले गया और धमकी देकर गया कि अगली बार वह बाकी का सारा धन कर धन भी लूट कर ले जाएगा वो। बेटा, मुझे तो वह कोई साधारण या छोटा मोटा ठग नहीं लगता, जरूर वह कोई महा ठग है जो हमारे पीछे हाथ धोकर पड़ गया। यदि हम यहाँ से तुरंत ही न भागे तो हो सकता है कि एक दिन वह हमें रास्ते का भिखारी बना दे। इसलिए अच्छा यही होगा कि हम आज ही अपना बचा खुचा धन समेट कर यहाँ से कहीं दूर निकल चलें, जहाँ उसका साया भी हम तक न पहुँच सके। तुम ठीक कहते हो बापू, उस मास ठग से पार पाना आसान काम नहीं है। मैं माल समेटता हूँ, तुम सफ़र की तैयारी करो। ठीक है। और ठग बाप बेटे ने उसी रात अपनी भेड़ बकरियों को साथ ले वह घर छोड़ दिया। चले गए। अब चल कर एक खुशखबरी संतों को सुनाऊं। कल सुबह भोर की किरणें दुनिया की तमाम खुशियाँ अपने आगोश में समाकर हमारे घर छोड़ जाएंगी। हा हा। और फिर घर पहुंचकर शंकर ने जब अपनी पत्नी को सारी बात बताई, वह भी खुशी से उछल पड़ी। वाह, इसका मतलब यह है कि उनके जाने के साथ ही हमारे जीवन पर छाया अंधकार दूर हो गया और अब हमारा घर उजाला और खुशियों से भर जाएगा। हाँ भगवान, अब अपने दिल की सारी मुरादें पूरी कर लेना। और फिर शंकर ने अपनी झोपड़ी व खेतों के स्थान पर एक शानदार हवेली बनवाई और आनंदपूर्वक अपना जीवन व्यतीत करने लगा। आशा है दोस्तों आपको अच्छी लगेगी ये। अच्छी लगते ही ज़रूर सब्सक्राइब लाइक ज़रूर करना दोस्तों। मेरे मेहनत करता हूँ, मुझे फ़ायदा दो आप।